दो घर दो मैटर, सेम सिचुएशन, लेकिन कंडीशन थोड़ी थोड़ी अलग अलग, और लेकिन वो लिंक एक ही चीज़ से है। नहीं समझ में आया ना? चलिए क्लियर करते हैं। Hi friends, welcome back to my channel. Channel में न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको पहले ही मिल जाए। आप सब ने वो सपना की Recording सुनी होगी सूरज जी वाली। सूरज जी उसमें एक नाम बार बार ले रहे थे, जिसका खुलासा उन्होंने अब सपना की मम्मी ने अपनी वीडियो से किया है और उन्होंने बताया है उस जो वर्ड को, पर्टिकुलर वर्ड को लेकर लोगों के दिल में बहुत सारी बातें थे, बहुत सारे सवाल थे कि ऐसे क्यों बोला गया, इसका नाम क्यों ड्रैग किया गया। हमने भी वीडियो बनाई थी क्योंकि जब तक हमें भी सारी बातें पता नहीं थी, लेकिन अब आकर उन्होंने सारी बातों को क्लियर कर दिया है। तो क्या है वो बातें? बातें ये हैं, लड़की शादी होकर आती है ना तो उसको बहुत सारे एडजस्टमेंट करने होते हैं और उसको उस माहौल में ढलने में थोड़ा सा वक्त लगता है, और यही वक्त जो है ससुराल वालों को देना चाहिए, उस लड़के को देना चाहिए, जिससे कि वो अपना पूरा टाइम ले, क्योंकि हर एक लड़की की अलग घर में परवरिश होती है, अलग माहौल में परवरिश होती है। फिर वो जब शादी होकर दूसरे घर में चली जाती है ना, तो वहाँ पर उसको वो सारी चीज़ें बिल्कुल नई लगती है, क्योंकि उसके घर से बिल्कुल अलग होती हैं। यही कुछ बातें थी जिनकी वजह से कुछ चीज़ें जो हैं सामने आई हैं। अच्छा, पूरी बात यह है कि सूरज जी का बिल्कुल अलग हिसाब किताब था, उनकी फैमिली का बिल्कुल अलग हिसाब किताब था, लेकिन लिंक जुड़ा हुआ था किससे? सपना से। और सपना की फैमिली का बिल्कुल अलग हिसाब किताब था। अगर देखा जाए तो सपना की जो मम्मी है, मम्मी ने अपनी बहू को, अपने बेटों को किस तरह से उनकी जो भी प्रॉब्लम थी या बीच में जो भी कुछ उनकी जो भी अनबन थी या जो भी थोड़े से भी मनमुटाव मन में हुए थे या बातों में आए थे, उनको किस तरह से हैंडल किए as a mother in law, और दूसरी तरफ सपना की मदर इन लॉ ने या फादर इन लॉ ने किस तरह से किए, वो भी हमें देखने के लिए मिले। अच्छा, तो बात कुछ यूँ थी कि सूरज जी गए थे वहाँ पर, यानी कि सपना अपने घर गई हुई थी, और वहाँ कुछ बातों को लेकर मनमुटाव चल रहा था दोनों हस्बैंड वाइफ में। तो जहाँ पर उनको ये देखने के लिए मिला कि वहाँ पर उनकी जो भाभी थी वो अपनी हो सकता है कुछ शिकायतें कर रही हो, जो कि हर लड़की की ऐसी होती है, एडजस्टमेंट में थोड़ी बहुत बातें होती है, जो कि उनकी मम्मी ने बताया था। तो वहीं उन्होंने, यानी कि रॉकी ने, यानी कि सपना के जो भाई थे, उन्होंने कुछ नहीं कहा, क्योंकि उनको इस तरह की परवरिश मिली ही नहीं है कि वो जो है कुछ ज़्यादा बदतमीजी करें या लड़ाई झगड़ा करें, गुस्सा करें, चिल्लाएं या फिर हाथ उठाएं, जैसे कि हमें सपना के केस में देखने के लिए मिला था। जहां ये एक आम बात हो गई है ना हर किसी के घर में, जब भी कोई बात होती है ना तो जितने भी father in law mother in law होते हैं ना, वो घसीट कर क्या करते हैं, दुल्हन की जो बहू होती है या दुल्हन होती है, हमारे यहाँ इधर एरिया में दुल्हन बोला जाता है, जो बहू होती है, बहू के जो मायके वाले होते हैं ना, उनकी मम्मी को, पापा को, भाभी को, सबको ड्रैग करके उस लड़ाई में खींच कर ले आते हैं। तुम्हारी माँ ने ये नहीं सिखाया, तुम्हारी माँ ने ये नहीं किया, तुम्हारी माँ ने अच्छी परवरिश नहीं दी, तुम्हारे पापा ने ये नहीं किया, तुमने ये नहीं दिया, वो नहीं दिया। मतलब खींच तान करके जब दो आपस के बीच की लड़ाई हो रही है, दो लोगों के बीच में, दो लोगों के बीच में अनबन है किसी भी बात को लेकर, तो उसमें उनके मम्मी पापा का क्या लेना देना होता है जो खींच कर तान कर उसको ले आते हैं।
उनकी परवरिश। और वही वाली बात है कि बात जब सामने आती है तो इसलिए आती है क्योंकि थोड़ा थोड़ा सा जो ना हर जगह के माहौल का फ़र्क होता है, वो माहौल एडजस्ट होने में थोड़ा सा टाइम लेता है। जैसे कि मैंने पहले कहा, अगर ससुराल वाले थोड़ा सा इस चीज़ के लिए समझे कि बाहर से कोई अगर वहाँ 20-25 साल, किसी की 25 साल में होती है, किसी की 20 साल में होती है, किसी की 19 साल में होती है, तो अगर इतने साल कोई अपने घर में बिता कर आ रहा है एक बिल्कुल डिफरेंट माहौल में, और जब वो दूसरे माहौल में आएगा तो उसको थोड़ा तो एडजस्टमेंट में टाइम लगेगा ना, नई चीज़ें सीखने में, उस घर के माहौल में रम जाने में या उसको अपना लेने में थोड़ा बहुत तो टाइम लगता है ना। वहीं अगर सास ससुर साथ दे इस चीज़ के लिए, हस्बैंड साथ दे इस चीज़ के लिए कि उसको एडजस्ट होने में टाइम लगे, या फिर उसको कोऑपरेट करे, या फिर उसको समझने में थोड़ा सा जो भी वक्त लग रहा है, या उसको प्यार से समझाया जाए। देखो भाई, मैं तो सीधा सीधा सा फंडा समझती हूँ, अपने घर में अगर बेटियाँ होती हैं तो क्या बेटियों को चीज़ें नहीं सिखाई जाती हैं कि भाई तुम्हें अगले घर जाके ये करना है बेटा, ऐसे करो वैसे करो। बेटियाँ लाख नुकसान कर देती हैं, बेटियाँ लाख चीज़ें बोल देती हैं, तो उनको भी तो समझाया जाता है ना। लेकिन उनको ऐसे तो नहीं किया जाता कि घर से निकालना, गाली गलौज करना, मारना पीटना या जो भी है। मतलब इतना भेदभाव क्यों अपनी बेटी में और दूसरे की घर की आई हुई लड़की जिसको बेटी बनाकर लेकर आते हो। सिर्फ वो सिर्फ कहने की बात होती है कि बेटी बनाकर लेकर जाते हैं, लेकिन जो फ़र्क किया जाता है ना वो बहू का ही फ़र्क किया जाता है। अगर माँ बाप आई हुई लड़की को अगर बेटी बनाकर रख ले तो शायद ये इतनी प्रॉब्लम समाज में ना हो जो आज भी हो रही है। बहुत सारी लड़कियां हैं ये सारी चीज़ों से फेस कर रही हैं, करती आ रही हैं और ना जाने कब तक करती रहेंगी। क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे मेरे कमेंट बॉक्स में भी बोलते हैं कि हमने भी ये किया, जैसे कि वो किस्सा था इनका ज्वेलरी वाला। बहुत सारे लोग जो थे इस फेवर में थे जो ये कह रहे थे कि जो लड़की को चढ़ाया गया होता है वो जो धन होता है वो स्त्री धन होता है, और बहुत सारे लोग इस फेवर में थे कि जो चढ़ाया हुआ होता है वो सास ससुर का होता है, क्योंकि हमारे भी सास ससुर ने हमें नहीं दिया, क्योंकि वो ये सारी चीज़ें फेस कर चुकी हैं। अब आप एक बात बताइए, जब सास शादी होकर आती है तो क्या उसकी सास ने उसको हैंड ओवर नहीं किया है, क्या उसको नहीं मिला है? तो फिर वो अपनी आगे आने वाली जनरेशन को भाई क्यों ना दे, क्योंकि वो धरोहर जो है फिर आने वाली जनरेशन की होती है, प्लस उनके सामने फिर उनकी आने वाली औलादें भी होती हैं। तो बहुत सारे लोगों का एक डिफरेंट ओपिनियन था, बहुत सारे लोगों का अपोजिट ओपिनियन था। कुछ लोग ये कहना चाह रहे थे कि देना चाहिए सपना को, सपना का हक बनता है, सपना के चढ़ाए हुए जेवर। लेकिन बहुत सारे लोगों ने इस चीज़ को दबी आवाज़ में ये कहा कि हमें भी हमारी सास ने नहीं दिए और वो सास लोग ही रख लेते हैं क्योंकि उनका ही रहता है चढ़ाया हुआ। तो ये क्या बात हुई भाई, चढ़ाया हुआ जो धन है वो आपने फिर चढ़ाया क्यों, उसको मत चढ़ाते, आपने नाम भी किया। अगर आपने इस चीज़ के लिए इसको बोल दिया है कि ये फला फला चीज़ जो है ये हमने इसके नाम की बनाई गई है, तो वो उसकी धरोहर हो जाती है। स्त्री का कहते हैं ना, स्त्री का धन होता है वो, तो वो दे देना चाहिए उनको और उनको ही सुपुर्द कर देना चाहिए भाई। या तो आप एक काम करो भाई, उतना ही बनाओ जितना आप अपने दिल से छोड़ सको उसको, और नहीं तो फिर ये सब मत करो कि बाद में पहले चढ़ा दिया और फिर वापस से सारी चीज़ें ले ली। तो चलो ये तो हो गई उन सारी चीज़ों की कि जैसे मैं कमेंट में बात करूँ तो ऐसे ही और भी बहुत सारे कमेंट थे जो बहुत सारे इन चीज़ों के लिए थे जो सपना के साथ घट रहा था, उससे वो सारी चीज़ें रिलेट कर पा रहे थे और उस दुख में शामिल हो पा रहे थे और सहानुभूति दिखा रहे थे, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने ये सारी चीज़ें फेस की है। सास ससुर का लड़ाई झगड़ा करना, सास ससुर का ये हर चीज़ में ड्रैग करना, उनकी माँ के साथ ये मिसबिहेव करना, आने वाले फैमिली के साथ मिसबिहेव करना, या फिर केयर ना करना, या फिर हर चीज़ में रोका टोकी लगाना। तो बहुत सारे ऐसे कमेंट थे जो इस फेवर में भी थे। तो मतलब आज की दुनिया में भी ये सारी चीज़ें होती हैं। अगर ये सारी चीज़ें जो है ना सास ससुर इस चीज़ को छोड़ दें कि ये कह कर के नहीं भाई आने वाली लड़की को जो भी बहू हम लेकर आ रहे हैं उसको हम बेटी बनाकर रखेंगे। अगर उसको देखो भाई अपनी बेटी को आप बचपन से सिखाते चले आ रहे हो, अब वो भी तो फिर अगले घर जाएगी ना, जब वो अगले घर जाएगी तो उसको भी वो नया घर मिलेगा, तो उसको भी एडजस्ट होने में टाइम लगेगा। तो बस इसी चीज़ को समझ लीजिए। लेकिन हाँ, अब ये तो उनसे उम्मीद नहीं की जा सकती भाई जिनके घर में बेटियाँ ही नहीं है, तो बेटे तो हैं ना। जितना प्यार आप बेटों को कर रहे हो उतना ही बेटियों को करो। और इसी बात का सबूत देते हुए सपना की मम्मी ने जो सारी बातें बताई है, मुझे उनको बातें सुनकर बहुत ज़्यादा दिल खुश हो गया। उन्होंने यही बताया कि हर लड़की को एडजस्ट होने में टाइम लगता है और ना ही हमने कोई इस तरह की परवरिश दी है कि वो उस लड़ाई को इतना ज़्यादा बढ़ा दे कि हाथापाई पे उठा लाए या उसको हाथ उठाने पर, गाली गलौज करने पर उठा लाए। इसीलिए सूरज जी जब ये वो सारी चीज़ें वहाँ पर देख रहे थे और सपना के साथ वो दुर्व्यवहार कर रहे थे, और उस दौरान जब सपना अपने लिए आवाज़ उठा रही थी तो उनको वो बहुत बुरा लग रहा था और ये कह रहे थे कि तू नीतू बनेगी नीतू, लेकिन मैं रॉकी नहीं हूँ। मतलब वो इस चीज़ के लिए बोल रहे थे क्योंकि वो अपने मन की बातें बोल रही थी, नीतू बोल रही थी, लेकिन रॉकी ने अपनी तरफ से कोई भी इस तरह से नहीं किया था। तो ये एक अच्छी बात मानेंगे या बुरी बात मानेंगे? ये एक अच्छी परवरिश एग्जाम्पल है क्योंकि उनकी माँ पापा ने उनको इतने अच्छे संस्कार दिए हैं कि किसी भी बाहर से आई हुई जब लड़की अपने घर में आ जाती है तो उसके साथ किस हद तक का कितना व्यवहार करना है। अब उन्होंने तो देखा है ना अपनी बेटी पर, उन्होंने अपने बच्चे को, दोनों बच्चों को अच्छे संस्कार दिए, लेकिन बेटी को आप जो है वो सब चीज़ों से नहीं रोक पाए। मतलब आप जो है दामाद से वो सारी चीज़ें नहीं रुकवा पाए, लेकिन बेटे का आप पे पूरा हक था क्योंकि वो आपके घर में था, तो आपने पूरे हक से उसको सपोर्ट किया, बहू की वो सारी प्रॉब्लम धीरे धीरे करके सॉल्व कर दी, उसको एडजस्ट होने में टाइम दिया और वो प्रॉपर तरीके से एडजस्ट हो गई। आज वो पूरी तरह से रम गई है। जब वहाँ पर सपना जाती है तो खुशहाल फैमिली नज़र आती है, हंसते बोलते नज़र आते हैं और इस चीज़ में भी सपोर्ट कर रहे हैं। अभी जैसे आजकल देख रहे हो आप, इन दिनों रॉकी यहाँ पर आए हुए हैं, वहाँ पर वो बच्चों के साथ में है, उनकी मम्मी भी यहाँ पर आई हुई हैं, तो वो वहाँ से वीडियो बना रही हैं, सपोर्ट कर रही हैं इस चीज़ के लिए कि ऐसा हुआ है वैसे हुआ है। तो ठीक है, जब कुछ शुरुआत के दिन होते हैं तो सबको एडजस्ट होने में टाइम लगता है। तो वही वाली बात है ना कि थोड़ी बहुत थोड़ी बहुत प्रॉब्लम सब में होती है, वो डिपेंड करता है कि आप उसको किस तरह से सॉर्ट कर लेते हो। आप अगर उसको एक अच्छे मैनर्स में अच्छे तरीके से उसको सॉर्ट कर लेते हो, ये समझ कर के कोई बात नहीं, एक छोटी सी चीज़ है, इसको हम बर्दाश्त कर लेंगे। कुछ बर्दाश्त आप करो, कुछ सामने वाले को प्यार से समझा लो। ये नहीं कि सामने वाले पे आप हावी हो जाओ, मारो पीटो उनको, इस हाल में लाकर खड़ा कर दो कि उनको चीखने चिल्लाने पे मजबूर हो जाए और फिर ड्रैग कर करके हर चीज़ में तुम घसीट घसीट के उनके माँ बाप को ले आओ। बहुत बुरा लगता है जब लड़की को उसके पेरेंट्स के लिए बुरा भला बोला जाता है, नई नई सिकलतें दिखाई जाती है, उल्हाने दिए जाते हैं, ताने कसी किए जाता है, तो वाकई में बहुत ज़्यादा बुरा लगता है। अब एक इंसान एक कब तक सुनेगा, कुछ हद तक बर्दाश्त कर लेगा, 1 साल बीत गया, 2 साल बीत गया, 3 साल बीत गया, कब तक आप ये सुनते रहेंगे? एक दिन तो फिर ऐसा आ जाता है कि आपकी जो ना बर्दाश्त करने की क्षमता वो ख़त्म हो चुकी है होती है, और फिर आप फिर वही करते हो कि फिर पलटवार करते हो, फिर आप जो है सामने से फिर बोलना शुरू कर देते हो और वही चीज़ें जो है ना ख़राब हो जाती हैं। वही वाली बात है ना, इंसान को तब तक उतना बोलो, उतना सामने वाले को दो जितना आप खुद से बर्दाश्त कर सको। और देखा जाए तो देखो ये सारी चीज़ जो है ना किसी पढ़ाई लिखाई की, ये किसी डिग्री की मोहताज नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ संस्कारों का खेल है। दूसरी तरफ से आप देखा जाए तो टीचर हैं जो खुद दूसरों को चीज़ें सिखाते हैं, शिक्षा देते हैं, वहाँ से किस तरह का माहौल मिला। और एक दूसरी तरफ जहाँ एक माँ है जो पढ़ी लिखी नहीं है, वहाँ उनके संस्कार देखो। ये फ़र्क है दोनों चीज़ों के संस्कार का। तो इसलिए मैंने कहा था कि दो मैटर हैं, एक लिंक है, लेकिन एक घर की हालत देख लो और दूसरे घर की हालत देख लो। और ये वो मेन खास रीज़न था जो लोगों को ये सारे डाउट हो रहे थे कि नीतू का नाम लिया गया है, क्यों लिया गया है, क्योंकि आदत होती है ना हर किसी की चीज़ में गुस्से में घसीट कर ले आने की। भाई भाभी होते हैं तो भाई भाभी के ताने दिए जाते हैं, माँ बाप होते हैं तो माँ बाप के ताने दिए जाते हैं। क्यों ताने देना, आपस की लड़ाई है तो आपस में सॉर्ट करो ना, क्यों बेकार में माँ बाप को ले आते हो? क्या कोई भी माँ बाप शायद इसलिए शादी करता है कि अपनी बेटी के कल को वो ज़िंदगी भर हमारे नाम से वो ताने खाए, हमारे नाम से वो वहाँ पे जिल्लतें सहन करे। जितना ज़माना आगे बढ़ रहा है, जितना परवरिश अच्छी दी जा रही है, जितनी पढ़ाई लिखाई आगे हो रही है ना, उतना ही इंसान और ज़्यादा इन सारी चीज़ों को कभी नहीं समझ पा रहा है। मतलब पहले से चलती आ रही चीज़ें आज भी बहुत सारे घरों में ये सब चीज़ें चलती हैं। मैं ये नहीं कहती कि सारे घर ऐसे, बहुत सारे घर सुधर गए हैं, क्योंकि जब एजुकेशन आ गई है तो बहुत सारी चीज़ें चेंज भी आ गई। मैंने देखा है बहुत सारे घर ऐसे होते हैं कि अपने घर की बहू को अपनी बेटी की तरह से रखते हैं। खुद मेरे अपने घर का भाई, मैं अपने घर का बताती हूँ, मेरी अम्मी ने, हम 3 बहनें हैं और मेरी भाभी को ऐसे रखा था कि एक हम तो एक तरफ तो ये कहते थे कि एक तरफ तो हम तीनों बहनें हैं और एक तरफ हमारी अम्मी के लिए हमारी अम्मी की बहू है। और वाकई में जितना शिद्दत से मेरी भाभी ने प्यार दिया ना मेरी मम्मी के लिए, उतनी ही शिद्दत से मेरी अम्मी ने दिया। वो ये कहती थी कि तुम लोग तो सब अपने अपने घर की हो, मेरी बहू को देखो ज़रा, मेरे दुख में सुख में मेरे हर चीज़ में ये मेरे लिए खड़ी रहती है, तो मैं क्यों ना करूँगी इसकी। और ऐसे ही हमारी भाभी है भाई, कितने अच्छे उसके परिवार के संस्कार हैं कि उन्होंने जो है ऐसे, आज मेरी मम्मी को ख़त्म हुए हुए 4 साल हो गए, 2020 में हमने अपनी अम्मी को खो दिया था, लेकिन हमें इस चीज़ का एहसास नहीं है, ये सिर्फ परवरिश है। और उन्होंने जो हमारी अम्मी के साथ रह कर देखा है, ये उनकी वो चीज़ें भी है जो उन्होंने हमारी अम्मी से सीखी और प्लस अपनी अम्मी से अपने परिवार में सीखी, कि वो हमें एहसास नहीं होने देती कि हमारी अम्मी नहीं है। दिन में 3-4 बार तीनों बहनों को कॉल करना, वीडियो कॉल करना, सारी चीज़ों की राजी खुशी लेना, हर चीज़ में इन्वॉल्व होना।
मेरी बुआओं के सारे रीत रिवाज होते हैं, क्योंकि मेरी बुआएं भी हैं, अभी भी आना जाना उनका रहता है, तो उनको देखना, देखभाल करना, खाना पीना सब कुछ करना, हर चीज़ ऐसे जैसे शायद मेरी अम्मी होती तब होता था, आज भी वेल मेंटेन उसी तरह से है। किसी भी चीज़ की कहीं तैयारी हो, कहीं शादी ब्याह हो, कहीं लेना देना हो, पहले ही मेरे पापा को बता कर चलती हैं, पापा जी ऐसे होगा वहाँ पे, पापा ऐसे होगा, पापा ऐसे होगा, और सारी चीज़ कह कह के मेरे पापा से बोलकर मंगाती हैं, करवाती हैं और वो सारी चीज़ें निभाती हैं। तो मैंने कहा है ना, ऐसे भी परिवार हैं। तो मेरा खुद का घर का ये एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है कि उन्होंने जितना अपनी बेटियों को प्यार किया ना, उससे कहीं ज़्यादा अपनी बहू को भी किया। और अब इस दुनिया में नहीं, अल्लाह उनको जन्नत नसीब फरमाए। ऐसे ही हर माँ बाप को अगर बाहर से आई हुई लड़की जब वो आपके परिवार में आ जाती है ना, उसको बेटियों की तरह से अगर प्यार करे ना, तो शायद ये प्रॉब्लम जो है ना कब की दूर हो जाए। चलिए इसी के साथ मैं एंड करती हूँ। मुझे ये बस आपके साथ शेयर करना था कि वो जो नीतू का नाम लिया गया था वो क्यों ड्रैग किया गया था, क्या उन्होंने किया है, वो सारी बातें क्या थी, क्यों लड़ाई झगड़े हो रहे थे, क्यों नीतू का नाम लिया गया था, तो उनकी मम्मी ने आके वहाँ पर क्लियर कर दिया। I hope आपको ये सारी चीज़ें अब क्लियर हो गई होंगी, क्योंकि वो जो नीतू थी वो सपना की भाभी, रियल भाभी को ड्रैग किया गया था, भाई को ड्रैग किया गया था, ना कि लखन भैया वाली नीतू को। चलिए इसी के साथ वीडियो एंड करती हूँ। I hope आपको पसंद आए हो। पसंद आए हो तो लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा और इसी तरह से प्लीज़ सपना को सपोर्ट करते रहिएगा। चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। टिल then bye bye, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।